नमस्कार साथियों, बिहार शिक्षक भर्ती में एक और बड़ा झटका। जी हां साथियों, इन विषय के डिग्रीधारियों को अब नहीं मिलेगा मौका। जानते हैं पूरी अपडेट विस्तार से। उससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचते रहे। आपको बता दें, बिहार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में नई नियमावलियों को लेकर बड़ा विरोध किया जा रहा है। अब इस विरोध में एक और कड़ी जुड़ने जा रही है। बताया ये जा रहा है कि नई नियमावलियों के तहत शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में टेक्निकल डिग्रीधारियों को बाहर कर दिया गया है। जी हां साथियों, इसका सीधा अर्थ बीबीए, बीसीए, बीटेक डिग्रीधारियों पर हो सकता है। आपको बता दें, अब शिक्षक नहीं बन सकेंगे ये वाले डिग्रीधारी। हालांकि अब नियोजित शिक्षकों के साथ नियमावली का टेक्निकल डिग्रीधारी अभ्यर्थियों ने भी विरोध शुरू कर दिया है। टेक्निकल डिग्रीधारियों का कहना है कि पहले की तरह उन्हें भी मौका दिया जाना चाहिए। आपको बता दें, सरकार के द्वारा नियोजित शिक्षकों को इसे लेकर चेतावनी भी दी गई है। सरकार का आदेश है कि अगर कोई शिक्षक आंदोलन या प्रदर्शन में शामिल होता है तो उसके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्यवाही की जाएगी। मगर सरकार के आदेश के बाद भी शिक्षक आंदोलन कर रहे हैं। बताया यह जा रहा है कि आने वाले दिनों में नियोजित शिक्षकों के द्वारा और ज़्यादा प्रदर्शन किया जाएगा। जी हां साथियों, नई नियमावली से भर्ती होने वाले शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा दिया जाएगा। नियोजित शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा प्राप्त करने और वेतन वृद्धि के लिए परीक्षा पास करना होगा। इसका सीधा असर शिक्षक इसका विरोध कर रहे हैं। आपको बता दें, बीपीएससी जल्दी जारी करेगा नोटिफिकेशन। जी हां साथियों, शिक्षक भर्ती नियमावली 2023 के तहत बहाली के लिए बीपीएससी के द्वारा परीक्षा का आयोजन किया जाना है। इस परीक्षा में हर अभ्यर्थी को शामिल होना जरूरी होगा। बताया ये जा रहा है कि आयोग के द्वारा परीक्षा के साथ साक्षात्कार भी लिया जाएगा। सूत्रों के अनुसार आपको बता दें, जी हां साथियों, परीक्षा का नोटिफिकेशन इसी महीने जारी होने की संभावना है। नोटिफिकेशन जारी होने के बाद कई और चीज़ें अभ्यर्थियों को क्लियर होगी। हालांकि इसी बीच नियोजित शिक्षकों ने हाईकोर्ट का दरवाज़ा भी खटखटाया है। ऐसे में ऐसे में प्रक्रिया में थोड़ी देर भी हो सकती है। बेहद बड़ी अपडेट है शिक्षक भर्तियों को लेकर के। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें। मिलते हैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।